सर तेल्देवाले से सर हेलमेत कि नहीं लगाते घंधा सर हां तो चोरी होता इसा है सर बाइक में संग्यास बाइक में बैठा बाच बाटन आधा सब्सक्राइब कि आपको यहलमेट दे रहे हैं यह सस्ता है हमारी यह हैलमेट दे रहे हैं और आपकर नंबर नोट कर लिए अगर आप दुबारा हेलमेट बिना हेलमेट के पकड़े गए तो आपके खिलाफ जो वेदानी कारवाई यह की जाई अब देख सकता हैं सुनील सती जी दुआरा बिना हेलमेट लगाए जो लोग बाइक चला रहे हैं उनको हेलमेट भी पनाया जा रहा है और समझाया जा रहा है और पूरे तरीके बताया जा रहे हैं कि कैसे हेलमेट लगाना है और आगे से बिना हेलमेट ना नजर आए और इस पूरे कार्य करम में the national helping hand जो के एक समाज से विशंसा है वो traffic police के साथ कंदे से कंदा मिला कर काम करती है और आज ये helmet the national helping hand की और से ही बाटे जा रहे हैं और लोगों को समझाया भी जा रहा है तो अब क्या करोगे helmet लगाओगे या फिर ऐसी अगर चोरी होगे तो क्या करोगे अब आपको जो भी ऐसा मिले घर परिवार में दोस्तों मेरी सिदारों में उन्हें भी समझाए कि भाईया helmet लगा लो नहीं तो चलान भी कटेगा अब कर रहा है तो आपको चला रहा है जब पुलिस ने रोका आपको चालान कर देते लोगे तो पहले आपका फिर क्या करते आप पशबी ने रहते आपको लगाया करोगे तो क्या कहना चाहोगे यहां इस टीम को जो संस्ता है इन्हें सीप्यूवालो को पुलिस वालों को अब क्या कहना चाहोगे धन्यवाद करना चाहेंगे इस की ना इसकी कीमत चुकानी पढ़ती है वह इस तरह से कि आप खुद भी हेलमेट लगाएं और दूसरों को भी प्रेरीद करें ऐसा तो निया घर में से बच्चों को ऐसी बाइक दे के भेज देते और वो चले जाते हुए नहीं कि फॉर विलर का चलान करते हुए सुनील सती जी कि आपके पास हेलमेट कहा है अगरा जाएंगे दो यहां को रोका गया है जिनके पास ना तो गाड़ी के कागस है ना ही लाइसेंस है एसे कैसे हो जाएगा है जो अपिन अहल मिदी चला रहा हुगा यह कापसे चला रहा हुगा अब करने अब लुक्ति अब करने खैशनल धाट बढ़िया बाद यह लाइसेंस ना है भी ड्राइविंग लाइसेंस तुम्हारा टंबर चडा दिया इस से ज्यादा आपको अपनी सेफटी तो हैं मेट दुकान के क्या वह दूद्ध दे रहा है का नहीं वह दूद्ध देता है कि आपका नहीं दूद्ध देखा देरी पर दियान देरा है अघ्यालाय हुद्ध दूद्ध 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 मेत दूद्ध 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 बल्लका नहीं नहीं देखा इसलिए तो रोकली आगे पैचान हुई भी है इनकी नजरों में किया फर बार निकलते हो ऐसे ही बचका अब क्या करोगे आप तो सारे शहर में घूम लोगे आप बिना हलमेट के वापस तो जाओगे नुठाने या वापस जागे उठा के ला रहे हो अपना हलमे यहां जो चलान किया जा रहा है इस बाइक का वो है साइलेंसर को लेकर यह कहना है कि जो साइलेंसर लगवाया गया है वो नॉम्स के कोर्डिंग नहीं है यानि इनोंने अपना लगवाया है जिसकी वज़े से दोहनी परदूशन बहुत जादा होता है यह इस बाइक का चलान किया जा रहा है एंफिल्ड का ट्रेफिक इंस्पेक्टर सुनील सती जी इस बाइक का चलान करते हुए तो आगे हमारे दर्शक भी धियान दें इस तरह का कोई भी काम ना करें कि उन्हें ऐसे परिशानी का सामना करना पड़े यह जो आज आप प्रोग्राम चला रहे हो दे नाशनल हेल्पिंग हैंड के साथ मिलके क्या है थोड़ा सा डिटेल बताए हमारे देखने वालों को भी पता चले क्या चल रहा है रुड़की में आजकर देखिए सर हमारे एंजियो है और यह ड्रक्स पर भी काम करते हैं और रोड सेट्टी पर काम करते हैं तो रोड सेप्टी के अभियान के तहई दिनों आज हम से संपर कि हम कुछ ऐसे लोगों को हमेट देना चाहते हैं जो उनको जागरू करने के लिए ताकि उनको इस समझ म को पब्लीक को मैसेज जाए कि आप हेलमेट पहन के सुरक्षित रहे हैं अच्छा आप इस चीज़ के बारे में क्या कहना चाहेंगे पुलीस चलान भी लगातार काटती है सीपीउ भी रोकती है लोगों को समझ में क्यों नहीं आती बात आखरे है क्या यह देखिए मेरा इस करो दूसरों की साहिता करो यह भी एक ससकार के तौर पर हमें देना चाहिए रोट सेप्टी को जब तो रोट सेप्टी को हम ससकार की तरह लेंगे तो हमारा बच्चा जब बढ़ा होगा तो उसको हमें बताने की जरूरत नहीं पढ़ेगी कि आप हेलमेट पहनेगा आपका मैसेज आज बहुत लोगों तक पहुंचेगा सर और मैं उम्मीद करता हूं कि लोगों में जागरुक तब ही आएगी इस चीज को लेकर कोई दो वर्ड युवाओं को लेके जो लोगों सड़कों पर गाड़ी बगाते हैं उनको लेके कुछ संदेश का देखे गाड़ी बहुगाने वालों को संदेश यह है कि स्पीट फ्रिल्ट किल्स इस पीड को थ्रिलिंग होती है इस फीड चलाने मज़ा आता है लेकिन वह आपको के लिकरती है यह पताने कि च्छन भर में आपके साथ क्या होने वाला है क्योंकि आपका कंट्रोल एकित आप उस गाड़ी को कंट्रोल कर सकते हो इसलिए उसमें गाड़ी की स्पीड असी दी है वो एक रिसर्च के तौर पर दी जाती है ऐसा नहीं कि समाज सेवी संस्था ने सुनील सती सर जो है और हमारे ट्रैफिक के और जो अधिकारी है ये लोग इनके साथ मिलकर एक अभियान चलाया हुआ है हेलमेट को लेकर यह अतायाद जाग रुकता अभियान और कई लोगों को हेलमेट बांटे भी हैं सुनील सती जी ने अपने हाद है नशाद हाशमी साब ये बताएंगे आपको जी सर सर दान एसनल हेल्पिंग हैंड की और से जो परसासन के साथ में लगके जनता को जागरू करने का जो काम जो हम लोग कर रहे हैं वो सिरफ हमारा मकसद यही है कि जनता को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुचना हमें इन लोगों को समझाना है कि आपके परिवार है परिवार में आपका कोई इंतजार करता है जब आप घर से निकलते हैं अगर रास्ते में कोई हादसा हो जाता है तो फिर उस परिवार का क्या होगा इसके बारे में सोचकर हम सब को जो भी सरकार ने जो परसासन ने जित काफी जागरूप भी हो रहे हैं इस समय समय पर हर चोकों में जा जाके लोगों को जागरूप करते हैं हेलमेट के पड़ती क्याति नियमों के पड़ती अब आप जैसे देखी रहे हैं कुछ कुछ लास्ट सालों में हमारी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है देश का काफी अच्छी तरीक से बढ़ा है लेकिन उसके साथ साथ हमारी दुरवटनाय भी बहुत जादा हो रही है तो उसको रोगने के लिए अब हमारी सडके भी अच्छी है गाड़िया भी अच्छी है लोग प